आप लोग सोच रहे होंगे कि ये क्या है, तो ये है सूरन। आज मैं सूरन की बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाने वाली हूँ। तो मैं हाइब्रिड वाला सूरन ली हूँ और मैं सूरन को अच्छी तरह से छील ली। अब इसकी छोटी छोटी सी पीस कर लेंगे कुछ इस तरह से, और इसको अच्छे से वॉश करना है लगभग तीन चार बार। अब वॉश करके रख दिया मैंने और इधर पानी मैंने चढ़ा दिया, अच्छी तरह से गर्म था, उसमें नमक डाल दिया थोड़ा सा। और सूरन को इसमें लगभग पाँच मिनट तक बिल्कुल अच्छे से पकाना है, मतलब बॉयल करना है। और सूरन हमारा बॉयल हो गया है, अब इसको निकाल लेते हैं। और इधर एक पेस्ट रेडी करेंगे। आधी कटोरी बेसन लिया है, इसमें थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और इसका अच्छा सा पेस्ट रेडी करेंगे। और थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे, इसलिए कि सब्जी में भी है नमक डालना है तो थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे। और इसका कुछ इस तरह से पेस्ट रेडी करना है, ना पतला हो ज़्यादा ना ज़्यादा गाढ़ा हो। अब सूरन को इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे पेस्ट में, जो अच्छी तरह से सूरन में कोट चढ़ जाए। अब इसको हम फ्राई करेंगे। और तेल हमारा अच्छी तरह से गर्म है, बिल्कुल मैंने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अभी मीडियम फ्लेम पे गैस कर देंगे, इसलिए तेल बहुत ज़्यादा गर्म था। अब इसको डाल देंगे सूरन को और हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। इसलिए कि सूरन को बेसन में लगाने से ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और नहीं पसंद है तो ऐसे ही बना सकते हैं, मगर मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ और बहुत ही टेस्ट। आप पनीर नहीं खाएंगे मगर ये ज़रूर खाएंगे, इतना अच्छा बनता है। अब हमारा सूरन फ्राई हो गया है, अब इसको निकाल लेते हैं। अब बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने लगे, बस तुरंत निकाल लीजिएगा। अब इधर तेल अच्छी तरह से गर्म था, सब्जी बनाएंगे हम। तो तड़के में पहले डालेंगे जीरा और तेज पत्ता, और मैं तेल हमेशा सरसों का यूज करती हूँ सब्जी, कोई भी सब्जी हो। अब इसमें एक बड़ी सी कटी हुई प्याज डाल देंगे और तड़के को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने देंगे। और तड़का हमारा हो गया है, तो इसमें एक पेस्ट डालेंगे। इसमें मैंने एक प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्च और थोड़ा सा गरम मसाला पीसा था, उसको डाल देंगे और अच्छी तरह से चला देंगे। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले वही धनिया, हल्दी और गरम मसाला थोड़ा सा, फिर चला देंगे। अब अब इसमें हम ऐड करेंगे गरम मसाला या सब्जी मसाला भी बोल सकते हैं। मैं यूज कर रही हूँ सब्जी मसाला, इसलिए कि थोड़ी स्पाइसी सब्जी है तो अलग से सब्जी मसाला ऐड करना तो बनता है, तभी तो टेस्ट अच्छा आएगा। अब इसको भी चला देंगे जो अच्छी तरह से मिल जाए।
अब इसमें डालेंगे दो टमाटर की प्यूरी। मैंने प्यूरी पहले ही बना के रख ली थी, अब उसको डाल देंगे। और नमक डालेंगे स्वादानुसार। और नमक सोच के डालिएगा, इसलिए कि पहले नमक डाले थे हम लोग थोड़ा सा, तो थोड़ा नमक डालिएगा, नहीं ज़्यादा हो जाएगा। अब फिर चला देंगे सबको अच्छी तरह से मिला के लगभग 10 मिनट तक मसाले को पकाएंगे अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पे। और बीच बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो मसाला चिपकता है और जल भी सकता है, तो बीच बीच में ज़रूर चेक करते रहा करिए। अच्छी तरह से चला के फिर दो मिनट <laughs> छोड़ देंगे। और मसाला देखिए हमारा हो गया। अब इसमें मटर में थोड़ा सा मटर यूज कर रही हूँ, आधी कटोरी। आप लोग यूज कर सकते हो नहीं भी, इसलिए कि मटर से ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें जो हमारा फ्राई हुआ सूरन था बेसन में, उसको डाल देंगे और अच्छी तरह से मसाले मिला लेंगे। देखिए देखने में बिल्कुल पनीर लग रहा है ना। अब अच्छी तरह से मसाले मिलाने के बाद देखिए अच्छा सा मसाला भी पक गया है, सब कुछ मिल गया है। और मैंने ढक के दो मिनट भी पका लिया कि अच्छी तरह से मसाला मिल जाए पूरा। अब इसमें हम पानी डालेंगे और लगभग मैंने ढाई गिलास पानी लिया है, इसलिए सूरन को पकाना भी है तो थोड़ा सा पानी ज़्यादा रहेगा तो सही रहेगा। अब इसको लग ढक देंगे और दस मिनट अच्छी तरह से पकाएंगे। और देखिए हमारी सब्ज़ी बस रेडी होने वाली है। बस इसमें धनिया पत्ती डालेंगे, इसलिए धनिया पत्ती के बिना तो सब्ज़ी अधूरी ही रहती है। अब इसको ढक देंगे चला के हम पाँच मिनट, जो सब्ज़ी का अच्छे से कलर आ जाए। वैसे तो कलर भी आ गया है, सब कुछ आ गया है अच्छे से, मगर अब बस सर्व करते हैं। और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और देखिए हमारा, हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई, बहुत ही टेस्टी बनी है सब्ज़ी। और कलर तो पूछिए ना कितना अच्छा आया है, बिल्कुल ढाबे जैसा, मतलब बिल्कुल ढाबे जैसे स्टाइल में बनी है हमारी Suran ki sabji. और आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि सूरन है कि पनीर है। फिर मिलते हैं, बाय बाय।